नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का EDUCATION Key86 में। रुख करते हैं एक नई वैकेंसी की तरफ जो कि इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड की तरफ से जारी की गई है। दोस्तों, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन पानीपत के लिए यहाँ पर जूनियर इंजीनियर के पदों की रिक्रूटमेंट जारी की गई है। इसके लिए सारा डिटेल आप ऑफिशियली देख सकते हैं इसके ऑफिशियल वेबसाइट से जाके। जी हाँ, इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके। तो आपको क्या करना है, यहाँ से इसको क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है और इसके बारे में सारा डिटेल यहाँ से आप पा सकते हैं। अप्लाई करने का लिंक भी यहाँ पे शेयर किया गया है, आप यहाँ से क्लिक करके सीधे अप्लाई भी कर सकते हैं अगर आप एलिजिबल हैं तो। लेकिन एलिजिबिलिटी जानने के बाद ही आप इसके लिए आवेदन करें। तो चलिए मैं इसके नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लेता हूं और सारी डिटेल एक शॉर्ट वीडियो के जरिए आप तक शेयर करता हूं। तो आप भी इस वीडियो को कम से कम अपने दोस्तों के उन ग्रुप में शेयर कर देंगे जहां पे वो इसके इंतज़ार में बैठे हुए थे। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेंगे। सब्सक्राइब के इस रेड कलर के बटन को दबा के बेल आइकन दबा लीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से आपको जा सके। हर पल की अपडेट आप तक पहुंचा रहे हैं, चाहे वो किसी भी रिक्रूटमेंट से हो या किसी भी स्टेट से हो, हम आप तक लेकर आ रहे हैं इस चैनल के माध्यम से। तो आप भी इस वीडियो को लाइक और शेयर कर सकते हैं और रेलवे से रिक्रूटमेंट जो भी जारी किया जा रहा है, पुरानी वैकेंसी से लेकर नई वैकेंसी तक, उनके सारे अपडेट यहाँ पे आपको मिलते रहेंगे। और बिहार से जुड़ी हुई खबरें तो आपको मिलते ही हैं यहाँ से, जैसे कि बीपीएससी की तरफ से एक रिक्रूटमेंट जारी किया गया है दोस्तों ऑडिटर के पोस्ट के लिए। अगर आपने नहीं आवेदन किया है तो जल्दी जाएं, आवेदन कर लें। इसके लिए क्या-क्या एलिजिबिलिटी है ये सारा डिटेल मैंने आपको इस वीडियो में बताया है। तो चलिए अब हम चलते हैं आईओसीएल की इस नोटिफिकेशन पे जो कि जारी किया गया है और लास्ट डेट अप्लाई करने का है 7 नवंबर। लेकिन सबसे पहले हम चीज़ें यहाँ पे जानेंगे कि एलिजिबिलिटी क्या है। जी हाँ, इस पोस्ट के लिए जो आपसे आवेदन मांगे जा रहे हैं उसका एलिजिबिलिटी क्या है। तो देखिए, सबसे पहले अगर हम बात करें पोस्ट वाइज तो यहाँ पे एक जूनियर असिस्टेंट का पोस्ट है जो कि प्रोडक्शन में मांगा गया है। तो जूनियर यहाँ पे इंजीनियर का पोस्ट है असिस्टेंट प्रोडक्शन के लिए 49 पद यहाँ पे जी हाँ मांगे गए हैं। जूनियर इंजीनियर असिस्टेंट पोस्ट है मैकेनिकल फिटर कम रिगर के लिए जो कि जूनियर टेक्नीशियन के लिए मांगा गया है 3 पोस्ट, और जूनियर इंजीनियर असिस्टेंट के पोस्ट के लिए यहाँ पे मांगा गया है 4 पोस्ट जो कि टेक्निकल असिस्टेंट का ही ये पोस्ट है, और एक क्वालिटी कंट्रोल एनालिस्ट के लिए भी मांगा गया है पोस्ट यहाँ पे। तो टोटल वैकेंसी की अगर हम बात कर ले तो मात्र 57 वैकेंसीज है, ठीक है। लेकिन इन सब के लिए अलग-अलग क्राइटेरियाज हैं, क्या कौन कि, किसके लिए आवेदन कर सकता है, तो यहाँ पे क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया आप चेक कर सकते हैं। अच्छा, एज की बात कर ले तो 18 से लेकर 26 साल तक के छात्र ही इसके लिए आवेदन करेंगे, जो कि यहाँ पर डिप्लोमा कर रखे हैं 3 साल का जूनियर इंजीनियरिंग के लिए। जी हाँ, अगर आप यहाँ पर रिलेवेंट ट्रेड से बिलोंग करते हैं तो आप इसके लिए आवेदन करेंगे। 1 साल का मिनिमम एक्सपीरियंस आपका होना चाहिए रिलेवेंट फील्ड में। और बैचलर डिग्री जिन्होंने कर रखा है साइंस में, जैसे कि बैचलर, अ, बीएससी डिग्री कर रखा है आपने पीसीएम यानी कि फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ किसी में भी, तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। बस शर्त है यहाँ पे आपके पास 50% मार्क्स होने चाहिए और 1 साल का एक्सपीरियंस यहाँ भी रिक्वायर किया गया, मतलब कि मांगा गया है आपसे।
तो देखिए यहाँ पे पोस्ट कोड अगर 101 की बात कर लें तो यहाँ पे देखिए तीन साल का डिप्लोमा कोर्स बोला जा रहा है केमिकल रिफाइनरी में, <clears throat> या तो फिर आप पेट्रोकेमिकल इंजीनियरिंग या फिर बीएससी कर रखा आपने फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ में, then you can apply for the post. या फिर इंडस्ट्री केमिस्ट्री में, इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री में आपने कर रखा है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। और ये जो है फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए, किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से आपका डिग्री होना चाहिए। जो कैंडिडेट ओबीसी हैं या एस सी एस टी हैं या जनरल हैं या ओबीसी हैं तो उनसे फिफ्टी परसेंट, और जो S C S T category से आते हैं उनसे पैंतालीस प्रतिशत यहाँ पे मार्क्स मांगा गया है उनके ग्रेजुएशन में, ठीक है ना। एरिया ऑफ एक्सपीरियंस क्या है, तो मिनिमम एक साल का एक्सपीरियंस आपका होना चाहिए। पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस मांगा गया है यहाँ पर। तो pump house, fired heater, compressor, distillation, column, reactor, heat exchanger, जितने भी इस फील्ड से बिलोंग करते हैं आप लोग आवेदन कर सकते हैं। फर्टिलाइज़र वगैरह, हेवी केमिकल गैस और प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज़ के भी छात्र यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। एक साल का ये इस डिपार्टमेंट से आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए। ओके, दूसरा जो पोस्ट है यहाँ पे जूनियर इंजीनियरिंग के असिस्टेंट पोस्ट के लिए, जिसमें कि मैकेनिकल फिटर कम रिगर का पोस्ट है और जूनियर टेक्नीशियन असिस्टेंट फोर के लिए। तो ये पोस्ट के लिए आपको तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए मैकेनिकल में। जी हाँ, अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है तो आप जूनियर इंजीनियर के पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं। फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए जनरल और ओबीसी के छात्रों के लिए और मिनिमम एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए रिलेवेंट फील्ड में, जो इस फील्ड से आप यहाँ पे आवेदन करेंगे। अच्छा, ओबीसी जो छात्र हैं वो पैंतालीस प्रतिशत, सॉरी एस सी एस टी जो है छात्र और पी डब्ल्यू छात्र हैं पैंतालीस प्रतिशत के मार्क्स के साथ आवेदन कर सकते हैं। और यहाँ पर मैट्रिक के बाद जिन्होंने आईटीआई कर रखा है फीटर ट्रेड में या सिर्फ पास भी हैं तो वो आवेदन कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है ना। यहाँ पे ये भी डिमांड किया गया है, लेकिन पोस्ट पोस्ट ज़्यादा नहीं है तो मैं तो कहूँगा कि ना करें। इसके लिए डेढ़ सौ रुपये आपसे फ़ीस भी लिए जा रहे हैं, लेकिन S C S T P W D छात्रों के लिए कोई फ़ीस चार्ज नहीं है यहाँ पे, है ना। सिर्फ फीस जो लग रहा है आपको जनरल और ओबीसी के छात्रों के लिए लग रहा है यहाँ पे डेढ़ सौ रुपये, ठीक है, इस बात का ध्यान रखेंगे। जो एक्सपीरियंस मांगा गया है आपसे gas stream turbines, boiler column में या फिर वाल्व में या फिर ड्राई गैस सील में या फिर सेफ्टी वाल्व्स में, तो इन सभी चीज़ों में आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए। पेट्रोलियम रिफाइनरी में भी अगर आपका एक्सपीरियंस है एक साल का तो आप आवेदन कीजिए। देखिए यहाँ से एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है, मतलब काम करते आना चाहिए, वहाँ की चीज़ों को समझना आना चाहिए। अगर आपने कहीं भी इंटर्नशिप किया है तो भी आप ज़रूर जाइएगा यहाँ पे लगाकर इंटर्नशिप का एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, क्योंकि आपको काम आते आना होने मतलब समझ में आना चाहिए और वो करते आना चाहिए। तो यहाँ पे एक्सपीरियंस का मतलब ये है, ठीक है। यहाँ पे अगर हम बात करें तीसरे पोस्ट की तो जूनियर इंजीनियर के पोस्ट है इंस्ट्रूमेंटेशन और जूनियर टेक्नीशियन असिस्टेंट की फोर के लिए, ग्रेड फोर के लिए, तो तीन साल का डिप्लोमा यहाँ भी मांगा गया है। Electronics instrumentation and the control engineering from the recognise institute fifty percent marks, OBC और जनरल के लिए forty five percent marks others के लिए हैं, मतलब जो एस सी एस टी और पी डब्ल्यू छात्र हैं।
मिनिमम वन ईयर का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस यहाँ भी मांगा गया है, D D S D C S या पी एल सी में या इलेक्ट्रॉनिक्स में या वाल्व में, ठीक है, इन सभी चीज़ों में आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए भाई। देखिएगा यहाँ पे मिला लीजिएगा, सभी एक्सपीरियंस सेम स्ट्रीम से मांगे गए हैं, तो इस बात का यहाँ पे ध्यान रखेंगे। चौथा पोस्ट है यहाँ पे जूनियर क्वालिटी कंट्रोल एनालिस्ट का, जो कि एक ही पोस्ट है यहाँ पे। इसके लिए जिन्होंने बीएससी कर रखा है फिजिक्स केमिस्ट्री या इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री में, मैथमेटिक्स में, देन अप्लाई कर सकते हैं वो। फिफ्टी परसेंट कम से कम डिग्री होना चाहिए आपका। जो एस सी एस टी हैं, पी डब्ल्यू छात्र हैं, उनको फोर्टी फाइव परसेंट डिग्री मांगा गया है, लेकिन एक साल का एक्सपीरियंस यहाँ भी यहाँ बताया गया है इन द रेलिवेंट फील्ड, ठीक है। तो यहाँ पे petrochemical, refinery, industry fertiliser, power plant, large industry establishment, इन सभी सेक्टर्स में आपके एक्सपीरियंस होने चाहिए। तो इसको आप एक बार ज़रूर पढ़ लेंगे। तो दोस्तों इस नोटिफिकेशन के ज़रिए मैंने सारी डिटेल आपको दे दी है अप्रॉक्स, ठीक है। अब आपको अप्लाई करने का जो लिंक है वो भी मैंने आपको दिखला दिया है। एज की बात मैंने बता दी है आपको कि 18 से लेकर 24 साल तक है, लेकिन 31 अक्टूबर जो है आपका बेस ईयर मान के काउंट किया जाएगा। इस बात का आप ध्यान ज़रूर रखेंगे। इसलिए अगर आपको आवेदन करना है तो आप इसके इस ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे और आवेदन करने वाले इस लिंक पे क्लिक करेंगे, देन आप इसको आवेदन भी कर सकते हैं, ठीक है। आप अपना एस सी एस टी का फॉर्मेट सर्टिफिकेट इस फॉर्मेट बनाएंगे, ओ बी सी का इस फॉर्मेट में बनाएंगे, ठीक है। ये सारे फॉर्मेट दिए हुए हैं आपको, ई डब्ल्यू एस का फॉर्मेट भी दिया गया, और बनवाकर ही आप इसके लिए आवेदन करते समय इसको पी डी एफ के फॉर्मेट में रख लेंगे और देन अपलोड किया जाएगा। ये फॉर्म भरते समय एक साल से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए कोई भी सर्टिफिकेट आपका, ये ध्यान रखेंगे इस बात का, है ना। तो अप्लाई पे क्लिक करिएगा, यहाँ पे दूसरे पेज पे ले जाएगा जहाँ से आपसे ये सारा डिटेल एक एक करके ये भराया जाएगा। तो दोस्तों आप इसके लिए क्लिक करेंगे नेक्स्ट पे और ये सारा डिटेल यहाँ से आपको मिल जाएगा। वैसे तो मैं मोबाइल से रिकॉर्ड कर रहा हूँ इसको, आप इसको पीसी से या लैपटॉप से ही फॉर्म भरने का प्रयास करेंगे। ये फॉर्म है कुछ इस तरह से आपका, ये देख सकते हैं। ये पहला स्टेज है फॉर्म का। इसको भरने के बाद आप सारा चीज़ सबमिट करने के बाद फ़ोटो सिग्नेचर वगैरह सब कुछ सबमिट के बाद यहाँ पे नेक्स्ट का बटन आ जाएगा, क्लिक करके सेव कर लीजिएगा। ये आपका रजिस्ट्रेशन जो है फॉर्म हो जाएगा। फिर personal detail, qualification, experience detail मांगेगा, फ़ी डिटेल मांगेगा। फीस सिर्फ उन्हीं लोगों का लगेगा जो कि जनरल और ओबीसी में आते हैं, उनसे डेढ़ सौ रुपये फीस लिया जाएगा। फाइनली सबमिट कर दीजिएगा। ओके दोस्तों, जिनका फीस नहीं लगेगा, जो कैटेगरी में है एस सी एस टी और पी डब्ल्यू डी के, तो उनसे नहीं लगेगा, तो वहाँ पे फीस का कॉलम नहीं आएगा, ठीक है। तो आशा करते हैं कि सारी डिटेल यहाँ से समझ में आई होगी। फिर भी अगर आपका कोई डाउट है तो आप ज़रूर पूछिएगा। फाइनली एक बात मैं आपको बता दूं कि सैलरी लगभग यहाँ पर आपकी, जी हाँ, इन तीनों ही आ, सेक्टर की चारों ही पोस्ट की अगर बात कर ले तो फाइनली एक लाख पाँच हज़ार तक की सैलरी आपकी जा सकती है, ठीक है। ये आपको मेंशन किया गया है आपके पीडीएफ में, आप इसको पढ़ लीजिएगा। और मिनिमम साठ हज़ार से स्टार्टिंग हो सकती है, तो साठ हज़ार से लेकर एक लाख पाँच हज़ार तक की सैलरी।
बिल्कुल बनेगी आपकी यहाँ पर फाइनली, जो कि ये एक लाख की सैलरी जो है आपको फाइनल जब रिटायरमेंट होते होते इतनी सैलरी आपकी होती है, वो एक मोस्ट फाइनल सैलरी बताया जाता है। तो मैं भी वही बताया हूँ यहाँ पे, इस बात का ध्यान रखेंगे। तो सारी डिटेल क्लियर हो चुकी होगी आई थिंक आपकी यहाँ पे, और कोई भी डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का। और टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पे इसके लिंक के साथ साथ पीडीएफ भी हम शेयर कर देंगे। धन्यवाद।